Dear students, good morning. This video is for both LKG and UKG of KBRI Academy, subject English. Today's topic, short words and their meanings. आज हम छोटे छोटे वर्ड और उनके meaning जानेंगे. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. T-H-I-S This, this means yeah. Next, T-H-A-T That, that means वह. Next, T-H-E-S-E These, these means a sub. Next, T-H-O-S-E Those, those means way sub. Next, H-E He, he means well. Next, S-H-E-C She means well. Next, I-I means man. Next, W-E-V We means hum. Next, Y-O-U You, you means tum या आप. Next, T-H-E-Y They, they means way. Next, Y-O-U-R Your, your means तुम्हारा या आपका. Next, M-Y My, my means मेरा. Next, A-M M, M means whom. चलिए एक बार और रिट कर लेते हैं. T-H-I-S This, this means Y-O This का प्रयोग किसके लिए करते हैं? पास के किसी एक बैक्तिया वस्त के लिए करते हैं. T-H-E-T That, that means whom. ये किसके लिए प्रयोग करते हैं? दूर की किसी बैक्तिया वस्त के लिए करते हैं. जो एक हो. Next, T-H-E-S-E These, these means वे एसब. These का प्रयोग किसके लिए करते हैं? पास के किसी? पास के एक से अधिक बैक्तिया वस्त के लिए करते हैं. Next, T-H-O-S-E दोज. दोज means वे सब. दोज का प्रयोग किसके लिए करते हैं? दूर के किसी एक से अधिक बैक्तिया वस्त के लिए करते हैं. H-E-He means वह. S-H-E-C, C means वह. इन दोजों का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? चलिए जानते हैं. H-E means भी वह होता है और C means भी वह होता है. लेकिन ही का प्रयोग हम पुरुसिया लड़कों के लिए करते हैं. और C का प्रयोग इस्त्रिया लड़कियों के लिए करते हैं. आई, आई means मैं. नेक्ष्ट, डबलू, इ, वी, वी means हम. नेक्ष्ट, वाई, ओ, यू, यू, यू means तुम्या, आप. नेक्ष्ट, टी, एच, इ, वाई, दे, दे means वे. नेक्ष्ट, वाई, ओ, यू, आर, यूर, यूर, यूर means तुम्हारा या, आपका. नेक्ष्ट, एम, वाई, माई, माई means मेरा. नेक्ष्ट, ए, एम, एम, एम means हुँ. थैंक्यू.